नमस्कार दोस्तों मैं मदन सिंग शेखावातु मैं सर जैसल मेर आया हूं आज एक रिजल्ट आया है हमारी आरविदा एडबलू पेर के संजीव सर की बनेवाद देते हैं सर तो सर के पहले पिताजी की तकलीब थी और खुद के तकलीब थी तो आज एक रिजल्ट बहुत ही जबर्दस आया है और सर आज और प्रोटेक्ट लेने के लिए आये हैं तो दोस्तों सर के मुझ से सुनेंगे कि सर अपना नाम बता सर आपका नाम मुलतान सिंग सोडा है जैसमिर की गौण के रहने वाले हैं मेरे पिता जी के सास की तकलीब और अम्मून जारी होती थी गब तकलीब बता रहे हैं तकलीब बता रहे हैं तो थोड़ी बहुत होती थी लेकिन इसी ड़ाई से आखों की नजर भी बढ़ गी गुटनों की तर तकलीब भी ठीक है अब 80 साल की उमर में अभी गाहे के दूद निकालने बेट गए हैं एक साल से चूट गया था रहा है तो मैंने ये प्रजेक्ट लेने से अभी दूबार प्रोड़ेक्ट लेके जा रहे हैं सर के आपके क्या तकलीब थी सर मेरे तो कमरदर दो एक पाउं की सर पाउं सुना हो अब तो बहुत कुछी होती है सर अपने आपको यह होता है सर के पता रहे हैं कि अब मैं दुबारा ले जा रहा हूं पिताजी के रहो मेरे दोनों के लिए दुबारा दौई ले जा रहा हूं अब और दोड़ा पताजी ने अंग्रेजी दौईया अब 15-20 दिन साथ ली ती लेकिन अब पास साथ दिन से अंग्रेजी दौईया वो नींद की गोलिया थी वो थी वो सारी अब चोड़ दी है उससे अमुजारी तो जंप हो जाती थी बैठ जाते थे जब ठीक है लेकिन और दूद निकाल रहे हैं असी साल की उमर में और नजर भी तेज हो गई उसमें नजर भी देखते कम दे लेकिन नजर की दौई मैंने नहीं ली दी उससे उनकी इसमें भी शुदार हो गया है तो बहुत-बहुत दनेवाद देना चाहते हैं इस एड़ू प्यल संजीव सर क और नसीव गुरू जी की करपासे में यहां पर आया था और सर मैस्ट गुरू जी ने गाइडलाइन की कि आप जाकर करके वहां जैसल मेर एरिया में बहुत सारे लोग हैं पर परेसान है तो उनका अर्विदा के परचार परशार करो तो तो अभी मैं जितना बोलें इतना ही अब बहुत ही वह है एड़ लुपेर हमारे संधीव सरकेपारी में और यह प्रोड़ेक्ट इतने जबर दस रिजल्ट अर्विदा का रिजल्ट आ रहे हैं दो दोस्तों आप और हम बहुत मिलकर के तो सर आप हमारी संस्ता को क्या दिकरना चाहिए दन्यवाद देना चाहते अयाओ प्रोड़ बहुत का रप मिलकर का रिल्ट तोस्तों आप हमारी संस्मारी में जखेर हमारी संस्सा चाहते जब यह थर शेक्षए दोस्तों आपूग कर चाहते हैं जब शोस्तों आपेर संस्तों कर दो